हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो चलिए आज की एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था धीरे धीरे टैन्यून के दुश्मनों की लिस्ट बढ़ते ही जा रही थी और साथ ही मेंगई भी अब टैन्यून को पसंद करने लगी थी। पर इस बात से अनजान टैन्यून का बस एक ही लक्ष्य था, अपने दुश्मनों को अपने घुटनों पर लाना। अब इससे आगे की कहानी हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं, जिसकी शुरुआत उसी नदी के किनारे से होती है जहाँ पर टैन्यून और मेंगई मुरोंग से छिपे हुए थे। अब सुबह होते ही सबसे पहले टैन्यून मेंगई को मछली पका कर देता है, क्योंकि मेंगई काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी, जिसे लेकर अब मेंगई सलीके से धीरे धीरे खाने लगती है। तब टैन्यून हंसते हुए बोलता है, शर्माने की बात नहीं है, मुझे पता है आपको काफ़ी ज़ोर से भूख लगी है, आप बड़ा बाइट ले सकती हो। जवाब में अब अपनी माँ की बातों को याद करते हुए मेंगई बताती है, इनके घर आने की औरतों को इसी तरीके से खाना सिखाया गया है, खाने के वक्त औरतों का दांत दिखे ये अच्छा नहीं लगता है। जिसे सुन अब टैन्यून अब मुस्कुराता हुआ सेक्ट की तरफ जाने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाता है, जिसके लिए टैन्यून अपनी सवारी यानी कि रेड विंग लाइन को बुलाता है, जिस पर मेंगई और टैन्यू दोनों सवार हो जाते हैं। साथ ही चूंकि मेंगई की तबीयत खराब थी, टैन्यू इसे अपना जैकेट भी पहना देता है और फिर वापस से अपने मेडिएशन के जरिए अपने घाव को भी भरने लगता है, जिसके कुछ देर बाद ये लोग हुआंगफू सेक्ट के गेट पर पहुंचते हैं, जहां पर कुछ स्टूडेंट मेंगई को यूँ टैन्यून के गोद में देखकर दंग रह जाते हैं, क्योंकि ये सभी को पता था मुरंग मेंगई के आसपास किसी भी लड़के को भटकने नहीं देता है, तो फिर ये स्पिरिट लेवल सेवन के इस बंदे में इतनी हिम्मत कैसे आ गई। वहीं अब आगे मेंगई टैन्यून को डीकेन के पास चलने बोलती है, जहां पर इस सेक्ट के मेंबरशिप का ऑफिशियल आइडेंटिटी कार्ड टैन्यून को मिलने वाला था। जिसके बाद दोनों डीकन के पास जाते हैं। तब मेंगई इस नए स्टूडेंट यानी कि टैन्यून के बारे में डीकन को बताती है, जिसे सुनने के बाद डीकन टैन्यून का आइडेंटिटी कार्ड जनरेट कर देता है, जो कि सीधे इसके सोल से कनेक्ट हो जाती है। इसका मतलब ये था कि अब से डीकन को टैन्यून की सारी लाइफ एंड डेथ की खबर मिलती रहेगी। साथ ही डीकन टैन्यून को चेतावनी देता है कि आज से तुम यहाँ के ऑफिशियल स्टूडेंट बन गए हो, यहाँ के सभी रूल्स एंड रेगुलेशन का पूरा ध्यान रखना। और फिर हुआंगफू सेक्ट के आउटर गेट का दरवाज़ा खोल देता है, जिसके जरिए कि अब टैन्यून और मेंगई अंदर चले जाते हैं। जहाँ पहुँचने पर मेंगई यहाँ मौजूद चार खास गेट के बारे में इसे बताती है, जिसे देखने के बाद अब टैन्यून बीमार मेंगई को अपने रेड लाइन पर वापस से बिठाकर मेंगई के घर पर छोड़ने जाता है। तब यहाँ भी इस तरीके से टैन्यून के साथ मेंगई को देखकर कुछ स्टूडेंट फुसफुसाने लगते हैं। लगता है अभी तक मुरोंग ने ये नज़ारा नहीं देखा है, वरना ये लड़का अभी तक जीवित तो बिल्कुल भी खड़ा नहीं होता। और फिर इसी में से एक गार्ड ये खबर मुरोंग को देने के लिए निकल पड़ता है। वहीं इधर टैन्यून मेंगई को लाकर इसके बिस्तर पर लेटा देता है। तब यहाँ पर मेंगई की छोटी बहन सूजी आकर टैन्यून पर चिल्लाने लगती है, आखिर तुम हो कौन और मेरी बहन के इतने करीब कर क्या रहे हो? जिसे अब शांत कराते हुए मेंगई पूरी बात बता देती है कि किस तरीके से मुरोंग ने इस बार अपनी सारी सीमाएं पार कर दी है, जिसे सुन सूजी टैन्यून को शुक्रिया कहती है अपनी बहन की जान बचाने के लिए।
वहीं अब टैनून जब यहाँ से जाने लगता है, मेंगई इसे बताती है, अब तक तो हमारे जिंदा होने की खबर मुरोंग को मिल ही गई होगी, तुम्हें सावधान रहने की ज़रूरत है। और साथ ही मेंगई बताती है कि तुम्हें उससे मुकाबला करने के लिए कड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जिसकी शुरुआत तुम्हें आइडेंटिटी टोकन को दिखाकर बाकी स्टूडेंट के साथ कर सकते हो, पर उसके लिए तुम्हें स्पिरिट स्टोन की ज़रूरत पड़ेगी। और हाँ, 25 दिन बाद आउटर गेट के सीनियर कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी करने वाले हैं, उसे तो मिस बिल्कुल भी मत करना। अब इन बातों को सुन टैनून यहाँ से निकल पड़ता है, पर इसके मन में कई बातें चल रही होती है, जैसे कि यहाँ पर टैनून के तीन दुश्मन हैं, पर टैनून उनका मुकाबला करने के लिए अभी तैयार नहीं था। इसे कुछ दिन छुपकर अपनी कल्टीवेशन वाली पावर को प्रैक्टिस कर और बढ़ानी होगी, जिसके लिए टैनून सीक्रेट रिल्म की तरफ आता है, जहाँ पर ये अपनी कल्टीवेशन की प्रैक्टिस करने की सोच रहा होता है। पर चूंकि टैनून इस वक्त मात्र स्पिरिट लेवल सेवन में था, इस रिल्म के गार्ड टैनून को यहाँ जाने के लिए रोकता है, क्योंकि इस रिल्म के अंदर सिर्फ हायर लेवल वालों की एंट्री थी, जिसे सुन घूस के तौर पर टैनून अपनी माँ द्वारा दी स्पिरिट स्टोन गार्ड को दे देता है, जिससे कि टैनून को अंदर जाने की अनुमति तो मिल जाती है। अब जैसे ही टैनून अंदर जाने ही वाला होता है, ये महसूस करता है कि कुछ लोग पीछे से इसे घूर रहे हैं, जो कि स्पिरिट फेटल लेवल के आठवीं और नौवीं लेवल पर है, जिन्हें देख टैनून समझ जाता है कि दरअसल ये लोग टैनून से स्पिरिट स्टोन छीनने के फिराक में है। तब टैनून इन्हें इग्नोर कर चुपचाप दरवाजे के भीतर चला जाता है। तब ये पांचों भी टैनून को फॉलो करके इसके सामने आकर स्पिरिट स्टोन मांगने लगता है। जवाब में टैनून इसे सीधे मुंह मना कर देता है, जिसे सुनकर लेवल नाइन के वानू को गुस्सा आ जाता है और ये टैनून को जान से मारने की धमकी देते हुए अपनी आठवीं लेवल के साथी को टैनून की तरफ भेजता है, जिससे जैसे ही ये शख्स आगे बढ़ते हैं टैनून अपने एक ही घूसे से इनकी हालत को खस्ती कर देता है। जिसे देखा वान्यू अब एक ही साथ तीन आदमियों को इसके आगे भेजता है। तब इन्हें भी टैनून एक ही बार में घायल कर देता है, जहाँ पर अब गुस्से में पागल होता हुआ लेवल नाइन का वान्यून खुद ही टैनून पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, जिसका सामना भी टैनून बखूबी कर रहा होता है। अब इसी बीच वान्यून अपनी तीन तलवार से एक साथ टैनून पर हमला करता है, जहां टैनून होमिंग वाली फास्ट स्पीड से खुद को बचा लेता है और फिर इसी तेजी के साथ वान्यून पर हमला करने लगता है, जिसे देखकर अब वान्यू मैदान छोड़कर भागने लगता है डर के मारे, जिसे पकड़कर टैनून इसे भी बुरी तरीके से घायल कर जैसे ही मारने वाला होता है। वान्यू टैनून को बोलता है, मैं सीनियर लिंगहू का भाई हूँ, अगर मुझे कुछ हुआ ना तो वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा, क्योंकि वो इनर गेट के सीनियर चीफ का पोता है, तो जाहिर सी बात है वो उसकी पावर तुमसे कई गुना ज़्यादा होगी। अब भाई अब तक तो किसी की धमकी से टैनून डरा ही नहीं था, तो ये वान्यून किस खेत की मूली था। टैनून वान्यून की बातों को इग्नोर करते हुए इसे यहीं पर मार देता है।
जिसके बाद की अब इस बात की खबर वान्यून के बचे दोस्त जो कि यहाँ से भाग निकले थे जाकर इसके भाई लिंगू को दे देते हैं। ये बोलते हुए कि मात्र लेवल सेवन के एक नए स्टूडेंट ने वान्यू की जान ले ली, जिसे सुनकर लिंगू हैरान रह जाता है कि कैसे कोई सातवीं लेवल का शख्स नौवीं लेवल के शख्स की जान ले सकता है। खैर जो कोई भी है उसे तो मैं देख ही लूँगा, उसने मेरे भाई की जान लेने की हिम्मत कैसे करी है। जिसके बाद लिंगवू अपने गार्ड एटियान को टैनू को ढूंढने भेजता है। तो वहीं दूसरी ओर एक गार्ड आकर मुरोंग को टैनून और मेंगई के वापस लौटने वाली बात को बता देता है, जिसे सुनकर मुरोंग को तो इस बात पर यकीन ही नहीं हो रहा था, क्योंकि इसने तो खुद ही टैनून के लाश को पत्थर के नीचे दबा कर आया था। खैर चूंकि वो लोग अभी भी जिंदा है, इस बार मुरोंग टैनून की मौत जरूर सुनिश्चित करेगा और मेंगई को भी इस बार अपना बना कर ही रहेगा। जिसे सुना मुरोंग का आदमी हान इसे बोलता है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, उस लड़के को तो हम ही मजा चखा देंगे। जिसके बाद मुरोंग के आदमी टैनून को ढूंढना शुरू कर देते हैं, जिसमें कई दिन गुजर जाते हैं पर टैनून इन्हें नहीं मिलता है। तो ही टैनून की कोई खबर ना पाकर मेंगई भी अब काफ़ी परेशान रहने लगी थी। जहाँ पर अब आगे हमें टैनून को दिखाया जाता है, जो कि अब सातवें लेवल को पार कर मात्र बीस ही दिनों में आठवें लेवल में आ चुका था। जिसके बाद ये जैसे ही नौवें लेवल में इंटर करेगा, इसकी बॉडी होममैन की पहली लेवल को पूरी तरीके से अडॉप्ट कर लेगी, जिसकी मदद से ये तो पहले लिंगहू को आसानी से हरा सकता है। वही एपिसोड के आखिर में अब चूंकि टैनून को यहाँ आए पच्चीस दिन होने ही वाले थे, इसे मेंगई द्वारा कही ग्रेट एल्डर सीनियर के अनाउंसमेंट वाली बात याद आती है, जिसे याद कर टैन्यून जैसे आउटर गेट लौटने ही वाला होता है, इसे कुछ दिखाई पड़ता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल न भूलें। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो इसे ऑल बेल नोटिफिकेशन के साथ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर ले, ताकि मैं जब भी इसका नेक्स्ट पार्ट डालूँ ना आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और मुझे आप सबका सपोर्ट। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.